हेलो दोस्तों, स्माइली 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 जो सभी को पसंद आए और स्माइली बनाएंगे हम घर पर और बच्चों के चेहरे पर स्माइली लाएंगे। आज हम गोल गोल परफेक्ट स्माइली बनाएंगे जिसे आप फ्रिज में स्टोर कर कर कई दिनों तक रख सकते हैं। और आज हम बनाएंगे potato snack जो सिर्फ दो चीज़ों से बनाएंगे। बच्चों का पसंदीदा स्माइली घर पर बनाएं और बच्चों के चेहरे पर एक खुशी लेकर आएं। तो चलिए बनाते हैं आज परफेक्ट स्माइली जो बहुत ही आसान तरीके से मैंने इस रेसिपी को शेयर किया है और जो सबको बहुत पसंद आएगा। तो पसंद आएगा वीडियो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो यह हम ना आलू ले लिए हैं फ्रेंड्स, और आलू आप कितने भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो कच्चे आलू लिए हैं, उन्हें उबाल लेना है आपको, और उबाल के देखिए मैं ले आई हूँ। तो मैंने यहाँ पर जो मीडियम साइज़ के आलू हैं वो ली हूँ और उबाल के अभी ये बहुत गरम गरम है तो गरम गरम में इसको छील लीजिएगा। और वैसे भी इसको बनाने के ना एक अलग से आलू आते हैं, लेकिन वो हर किसी के घर में नहीं रहते हैं। डेली यूज जो आप आलू इस्तेमाल करते हैं उससे भी आप इसको बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ गरम गरम आलू हैं उन्हें छील लिया है और आप एक छन्नी लीजिएगा और छन्नी में इन्हें डाल लीजिएगा। जो ये हम प्रोसेस कर रहे हैं ना, ये बहुत ही आसान सा है और आपके जो स्माइली स्नैक्स है बिल्कुल भी फटेंगे नहीं फ्रेंड्स, और गुठली तो बिल्कुल भी इसमें नहीं रहेगी। तो जब भी आप इसको बनाएं तो गरम गरम में कीजिएगा, रिजल्ट आपको बहुत अच्छा मिलेगा। तो देखिए हम क्या करेंगे, छन्नी में ना जितने भी आलू आपने उबाले हैं तो उनको डालते जाएंगे, और लेकिन आलू आपके इस तरह से उबे हो उबले होने चाहिए कि ना आसानी से टूट जाए, बस उसके अंदर पानी नहीं होना चाहिए। मतलब कई आलू में पानी भर जाता है ना, उस टाइप से नहीं होना चाहिए, लेकिन उबले हुए आलू होने चाहिए। छन्नी में डाल देंगे और चम्मच की सहायता से इसे ऐसे करके मैश करते रहेंगे। इससे फ़ायदा यह है कि इसमें एक भी गुठली नहीं रहेगी और हमारा जो स्माइली potato smiley ना बहुत ही ज़्यादा अच्छा बनेगा फ्रेंड्स, कहीं से भी क्रैक्स नहीं आएंगे और ऑयल तो उसके अंदर बिल्कुल भी नहीं जाएगा। तो देखिए हमने इसे कर लिया है और ये देखिए छन्नी के नीचे देखिए कितना सारा लगा हुआ है। तो बस हमें इसको भी निकाल लेना है। और अब मैं आपको दिखाऊंगी इसको बिल्कुल स्मूथली सा हमारा ये जो आलू है ये तैयार हुआ है। तो देखिए मैं आपको उठा के दिखाती हूँ अभी, और देखिए कहीं से भी कोई भी गांठ व गुठली नहीं है इसमें। तो इसलिए आलू को इस तरह से कीजिएगा तो रिज़ल्ट आपको बहुत अच्छा मिलेगा। अब हमने सिर्फ एक ही चम्मच इसमें सूजी डाली है फ्रेंड्स। सूजी डालने से क्या है, आपका जो कॉर्नफ्लोर है या फिर आप अरारोट पाउडर डालेंगे वो बहुत कम लगेगा। तो मैंने सिर्फ एक ही चम्मच डाला है क्योंकि मेरे आलू यहाँ पर कम ली थी मैं। अगर आप ज़्यादा आलू ले रहे हैं तो दो तीन चम्मच सूजी के डालिएगा और फिर इसको मिक्स कर लेगा। सूजी को इसके साथ डालने में फ़ायदा ये होता हुआ है फ्रेंड्स कि आलू हमारे गर्म है ना, और गरम गरम में हम सूजी डालती हैं तो सूजी साथ ही साथ फूलती भी रहेगी। और नमक डाल देंगे और अब इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो अब ये ठंडा हो चुका है, तो अब इसमें हम क्या करेंगे, कॉर्नफ्लोर या फिर अरारोट पाउडर आप डाल सकते हैं। मैंने यहाँ सिर्फ दो ही चम्मच डाला है क्योंकि आलू की जो मात्रा है वो कम है।
तो आप पहले दो चम्मच डालिए और उन्हें मिलाइए, और फिर आपको लगे कि और डालना है तो फिर आप और भी डाल सकते हैं, क्योंकि ये डालना बहुत ज़रूरी है, तभी हमारे आज स्माइली बनेंगे। नहीं तो अगर ये नहीं डालोगे आप तो कॉर्नफ्लोर या फिर अरारोट पाउडर में से कुछ भी डाल सकते हैं। तो बस अभी ठंडा हो चुका था, मैंने हाथों से इसको मिला के रेडी कर लिया है। ये देखिए अब एक बड़ा सा हमारा लोई बन चुका है ये। तो बस पूरे को हम ले लेंगे। तो अगर आप ज़्यादा कर रहे हैं तो दो भाग में डिवाइड कर कर लीजिएगा। तो देखिए अब क्या करना है, इसको हमें बेलना है। तो उससे पहले जिस भी आप किचन प्लेटफॉर्म पर या किसी भी बोर्ड पर बेल रहे हैं, थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर से मिला लीजिएगा और फिर इसके ऊपर बेलिएगा। और इसको थोड़ा मोटा मोटा रखना है हमें, क्योंकि आप बाज़ार वाला खाए होंगे तो आपको पता होगा कि ये थोड़ा सा साइज़ में मोटा होता है। तो कोई भी आप कैप का ढक्कन या किसी भी प्रकार का कुछ कटर हो आपके पास तो आप ले सकते हैं और ऐसे पकड़ के इसको ना आप कट कर लीजिए। बहुत ईजिली सा शेप बन जाता है और ये देखिए आराम से निकल भी जाता है। थोड़ा सा टैप कीजिए और निकल जाएगा। तो कोई भी गोल गोल सा आपके पास ढक्कन हो उससे आप इसे कर सकते हो। अगर कटर है तो बहुत अच्छी बात है, कटर से भी आप इसे कर सकते हैं। तो ऐसे करके हम सभी को रेडी कर लेंगे फ्रेंड्स। ये देखिए अब जो आटा बच गया है ना उसको दोबारा से लोई बनाइए और दोबारा से उसमें से निकालिए। तो अब क्या करेंगे हम, यहाँ पर आप डिज़ाइन देती हूँ मैं आपको। एक स्ट्रॉ ले लीजिएगा, ये स्ट्रॉ एक प्लास्टिक का भी आता है और एक कागज़ का भी आता है। तो उससे आप इसको आइज़ बनाइए, गोल गोल सी आइज़, और आइज़ ना थोड़ी बड़ी बड़ी बनाइएगा, छोटी छोटी नहीं, नहीं तो फिर तलते समय ना वो थोड़ा सा डाउन हो जाता है। और चम्मच की सहायता से इसको सुंदर सा स्माइली सा फेस दे देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स कितना सुंदर दिख रहा है, एकदम हंसता हुआ चेहरा, तो जो बच्चों को बहुत पसंद आता है। और ये जो रेसिपी है आइडिया फॉर किड्स, यानी कि किड्स के लिए आप टिफ़िन में भी दे सकते हैं। और देखिए इसे और हंसता हुआ चेहरा देना है तो इसको थोड़ा सा ऊपर की तरफ घुमाइए। देखिए अब ज़्यादा ही हंसने लग गया है ये। तो बस दूसरा भी मैं आपको दिखाती हूँ करके। ऐसे ही लेना है आपको स्ट्रॉ, स्ट्रॉ की सहायता से आप इसको गोल गोल सा करना है। अगर आपके पास ये नहीं है तो पेन होगा, पेन से भी आप इसे कर सकते हैं। और चम्मच की सहायता से आप इसे ऐसे करके कर लीजिए। और ये देखिए कितना सुंदर दिख रहा है, एकदम हंसता हुआ चेहरा। बहुत अच्छा लगता है इसे बनाने में भी और खाने में भी, और बहुत आनंद आता है क्योंकि एकदम हंसता हुआ चेहरे सामने आ जाता है। तो देखिए यहाँ पे मैंने इसे रेडी कर लिया। अब आता है इसका मेन पॉइंट फ्रेंड्स, अगर आपने इसको स्टोर करना है तो आप कॉर्नफ्लावर लीजिए या अरारोट जो भी ले रहे हैं, उसमें एक एक करके आप इसे कोट करते जाइए। और फिर इसे आप एक प्लेट में अच्छे से खुला खुला रख कर ना, प्लेट में रख कर और फ्रीज में रख दीजिएगा। जब ये अच्छे से ठंडा हो जाए यानी कि थोड़ा टाइट हो जाए, तब आप इसको पॉलीथीन में पैक कर कर रख लीजिएगा, स्टोर कर लीजिएगा। जब मन करे तब आप इसको तल के खा सकते हैं। अगर आप डायरेक्टली इसको पॉलीथीन में डाल दिए तो ये एक दूसरे के ऊपर चिपक जाएंगे और फिर टूट जाएंगे तलते समय। तो इसलिए पहले एक एक को कीजिए और किसी भी थाली प्लेट में रख कर फ्रीज में रख दीजिए।
जब ये ठंडा हो जाएगा उसके बाद ही आप इसको किसी पॉलीथीन में पैक कर कर स्टोर करिएगा, तो रिज़ल्ट आपको बहुत अच्छा मिलेगा फ्रेंड्स, बिल्कुल भी टूटे फूटेंगे ये नहीं। तो देखिए मैंने यहाँ पर आपको करके दिखाया है, कुछ को किया है कुछ को नहीं किया है, क्योंकि मुझे तुरंत तुरंत तलना है, स्टोर नहीं करना है। तो चलिए अब इसको तल लेते हैं। तेल जो है गर्म है, ज़्यादा गर्म नहीं है, लो टू मीडियम फ्लेम में ये गर्म है और इसे डालेंगे और थोड़ा सा सुनहरा हो जाए तो हम तलेंगे। तो हम तुरंत तुरंत बना रहे हैं फ्रेंड्स, तो थोड़ा सा कलर में डिफरेंस आएगा। अगर आप इसको स्टोर कर कर, मतलब अगर आप बच्चों के टिफ़िन के लिए इसे बना रहे हो ना सुबह के टाइम, तो ये जो प्रोसेस है रात को करके रखिएगा। नाइट ओवर जब फ्रिज में ये रहेगा और आप इसको सुबह तलेंगे ना तो रिजल्ट बहुत अच्छा आएगा। तो इसलिए जब भी आप इसको बनाएं एक बार फ्रिज में अच्छे से रख दीजिएगा। और ये देखिए कितना सुंदर फेस लग रहा है। अभी आप इन दोनों का फेस दिखाती हूँ मैं आपको। आंखें थोड़ी छोटी हो गई थी तो इसलिए कह रही हूँ आंखों को थोड़ा बड़ा बड़ा रखिएगा ताकि तलते समय आंखें थोड़ी बड़ी बड़ी रहे। तो देखिए हमारा स्माइली रेडी हो चुका है फ्रेंड। तो चलिए स्माइली फेस के साथ गुड बाय।